बत्तीस साल की एक प्रतिज्ञा थी, ये कहा जा रहा है, लोग कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी बत्तीस साल पहले उन्होंने एक प्रतिज्ञा ली थी हमारे सामने। उस वक्त का एक साक्षी निकल कर आया जो ऑफिशियल फोटोग्राफर था, उसने कहा था कि हमने मोदी जी से सवाल पूछा था, वो चिंतित से नजर आ रहे थे उस वक्त, तो उन्होंने कहा था कि जब रामलला का भव्य दिव्य दरबार बनने का रास्ता तय हो जाएगा तभी आऊँगा मैं। और ये देखा गया कि कई बार वो Ayodhya नगरी के आसपास गए, लेकिन राम जन्मभूमि वो तब गए जब उन्होंने वहाँ शिला पूजन किया। तो दीदी, आप जो कह रही थी, इन्हीं सवालों में से दो सवाल, आपने आडवाणी जी का नाम लिया, आडवाणी जी रथ लेकर निकल पड़े थे और आप लोग उनके पीछे आप लोग थे, और ये जो नारा आपने भी बताया कि सौगंध राम की खाते हैं, मंदिर वहीं बनाएंगे। आज की तारीख में आपको क्या लग रहा है, आडवाणी जी जाएंगे वहाँ? निमंत्रण दिया गया है।
अब लेकिन मुझे नहीं मालूम, क्योंकि आडवाणी जी का जो अब जो उनका आयु है, उनकी शारीरिक अवस्था है, उसको देखते हुए, क्योंकि ये तो उनका ही निर्णय होगा कि वो वहाँ जाएंगे या नहीं। मेरी कोई चर्चा तो नहीं हुई प्रतिभा जी से, लेकिन ये है कि उनकी शारीरिक स्थिति जैसी होगी, लेकिन चित्त से, मन से, जिस संकल्प के लिए वो उन्होंने इतना बड़ा, उनको लौह पुरुष का जो है भारतीयों ने उनमें वो देखा था, तो निश्चित रूप से नहीं जाएंगे, लेकिन चित्त चेतना से तो वहीं होंगे और हो सकता है वो जाएं भी, निमंत्रण।
लेकिन ऐसा आपको नहीं लगता कि एक तरह से कह सकते हैं उनकी ज़िंदगी का ये ध्येय था, एक मिशन था उनकी ज़िंदगी का ये कि मंदिर बनना चाहिए रामलला का, और प्रभु की कृपा से वो अभी जीवित हैं, नब्बे की उम्र पार कर चुके हैं, लेकिन अभी जीवित हैं और स्वस्थ ही हैं, अपना काम खुद से कर लेते हैं वो। तो आपको लगता है कि क्या आडवाणी जी को वहाँ होना चाहिए?
निश्चित रूप से वो जाएंगे तो सबको और भी बहुत आनंद होगा, क्योंकि पुरानी स्मृतियां अभी भी, और आप ये देखो श्रीनिवास जी, स्मृतियां चित्त में होती हैं और वो हमारा धन होती हैं, क्योंकि वो यादें अभी तो वो पीढ़ी अभी है ना जिन्होंने उस उठान को देखा था, उस ऐसे जाज्वल्यमान चीज़ों को देखा था जो पूरे भारत को राममय कर गई थी, तो उसमें उनका भी बहुत बड़ा योगदान है। तो निश्चित रूप से उनको वहाँ जाना चाहिए, होना चाहिए, और अगर उनकी शारीरिक अवस्था इसके लिए उनको इजाज़त देती है तो।
दीदी, आप उस आंदोलन में थी और अब आपने संबोधन से जन जन को जागृत करती थी, ऐसी कुछ एक दो पंक्तियां जो उस वक्त आप इस्तेमाल करती थी लोगों को जागृत करने के लिए। मैं इसलिए पूछ रहा हूं कि अब राम मंदिर, रामलला विराजमान हो गए हैं, अभी हम जहां मौजूद हैं कृष्ण की धरती मथुरा में, अब यहाँ की बात हो रही है कि अब यहाँ भी कृष्ण जन्मभूमि को आज़ाद कराया जाए, तो उस वक्त की कुछ वो पंक्तियां जो आप जनमानुस को जगाने के लिए कहा करती थी।
मैं कहा करती कि आंधियां चलने लगी अब ज्वार को पैदा करो, पार्थ तुम गांडीव को में टंकार को पैदा करो, फिर चलने लगी है समर भूमि की भूमिका, पार्थ तुम गांडीव में टंकार को पैदा। सबसे बड़ी पंक्ति मैं जो बोलती थी श्रीनिवास जी के राम जी करा रहे हैं, यहाँ कोई नेतृत्व तो श्रेय ले नहीं सकता, ना कोई राजनीतिक पार्टी, ना कोई संगठन। ये राम जी का काम था, राम जी करा रहे हैं। राम जी का काम है, राम जी करा रहे हैं। राम जी का काम है, राम जी के काम में काहे का विराम है। जिंदा रहे तो जग जीवन ललाम है, मर भी गए तो रहने को स्वर्ग धाम है। हमको तो काम बस राम जी के काम से, और राम जी का मंदिर बनेगा धूमधाम से।
तो दीदी, आपने उस धूमधाम के लिए क्या तैयारियां की हैं?
हमने बहुत तैयारियां की हैं, हमारा हृदय गदगद है। लगता है पहले ही मैं बार बार फ़ोन कर रही हूँ आदरणीय चंपत राय जी को कि मुझे बहुत पहले आ जाना है, क्योंकि जिस चबूतरे पे खड़े होकर हमने वो सारे सपने संजोए थे, जहाँ उद्बोधन हुआ था, जहाँ सरयू का जल हाथ में लेके शपथ ली थी, मैं सारी उन स्मृतियों को दोबारा जीना चाहती हूँ।
दीदी, मैं तो 10-12 दिन हो रह के आ गया, फिर आऊँगा आपके साथ।
ABP NEWS आपको रखे आगे।